SC-ST Act में बदलाव अभी जारी रहेगा। मंगलवार यानी कि आज कोर्ट ने कहा कि इस मामले में किसी प्रकार का स्टे नहीं लिया जाएगा। कोर्ट अपने फैसले पर किसी प्रकार का बदलाव नहीं करेगा। कोर्ट इस मसले पर केंद्र सरकार की ओर से सोमवार को दी गई पुनर्विचार याचिका पर खुली अदालत में सुनवाई कर रहा था। याचिका में स्टे की मांग उठाई गई थी, जिसे खारिज करने के बाद सरकार के लिए किसी तगड़े झटके से कम नहीं है। कोर्ट ने इसी के साथ कहा कि वह इस बाबत दस दिनों में सुनवाई करेगा। तीन दिनों के भीतर सभी पक्षों को अपनी ओर से जवाब देना होगा। कोर्ट ने इसी के साथ स्पष्ट किया है कि शिकायत दर्ज करने वालों को मुआवजा तुरंत दिया जाएगा। पीड़ित को किसी भी प्रकार की प्रक्रिया के कारण इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अब सुप्रीम कोर्ट में इस मसले पर अगली सुनवाई 11 अप्रैल को होगी। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के इसी फैसले के कारण सोमवार यानी कि 2 अप्रैल को देश हिंसा की आग में झुलसा था। दलित संगठनों ने ST/SC Act में बदलाव को लेकर विरोध का प्रदर्शन किया और साथ ही लोग सड़कों पर उतर आए हैं। जगह जगह हिंसा, आगजनी और तोड़फोड़ की घटनाएं सामने आई हैं। मध्य प्रदेश में सबसे उग्र प्रदर्शन देखने को मिला, जहां एक शख्स पिस्तौल लहराते और गोलियां चलाते नजर आया। कोर्ट ने कहा कि हमने एक्ट से कोई छेड़छाड़ नहीं की है। कोर्ट के बाहर क्या हो रहा है उससे हमारा कोई मतलब नहीं है। हमारा काम कानूनी बिंदुओं पर बात करना और संविधान के तहत कानून का आंकलन करना है। एक्ट के विरोध में सड़क पर उतरकर हिंसा फैलाने वालों पर निशाना साधते हुए कोर्ट ने कहा कि जो सड़क पर हंगामा कर रहे थे उन्होंने हमारा जजमेंट पढ़ा भी नहीं होगा। हमें उन निर्दोष लोगों की चिंता सता रही है जो जेलों के भीतर बंद है।